एक युग की कहाने जवानी के इन बुझतों की ये है जवानी कुछ नहीं है, कुछ पुरानी है कुछ नहीं है, कुछ पुरानी है अल्विदा लानी कोधी अल्विदा लानी कोधी अल्विदा अल्विदा लिए, कुछ पुरानी कोधी आउए, ये मरी लास्ट वार्डिंग है आइंडा इस एरिये में गाड़ी चलाई, लाइसस जब्द कराके कैसल करवा जूँगा? अपने परिवार के बारे में क्यों नहीं सोचती कुछ? जिननों ने तुम्हें इतना बड़ा किया है? उनके बारे में भी तुम्हारी कोई दिम्मेदारी भनती है नी बनती है? मेरी बात तुम्हारे भेजे में आ रहे है नहीं आ रहे है पुलिस वाले की वर्दी पेहन रखी तो इसका मतलब यह नहीं कि आप हर तरफ अपनी धॉंस जमाते फिर आप जैसे पुलिस वाले अमेरिका में चगे चगे में मिलते हैं है और है पेहले अपी तोपी ही कर लिजे पिर फूस्वाला यह घा रब यह जिस इसकर इस इद करा एठ जो राजमेंट में मैं तुस्वस्वाला प्रवूस मेर डादा प Leash में पुरा खंदान पुरी समा और ये लगी कह रहे है कि हम जैसे पुलिस वाले इसक अमेरिका में टक्ले टके मिलते हैं जिप निप निपक अप्रताब साब की वज़े से मैं कोई आक्षन नहीं ले रहा हूं वरना इसको तो भी चूब ठीक करते हैं जिए इस्पेक्टर साफ, हम आइंदा से ध्यान रखेंगे, इस तरह से अकेले बाहर नहीं निकले देंगे क्या बाहर नहीं निकले देंगे? अरे इसको समझाओ, खतरनाग लग्ची है पागल है यह जी इस्पेक्टर, मैं ध्यान रखूगा, ठीक है क्या ठीक है? अरे इस्पेक्टर ठीक है, सब कुछ ठीक है, इसको ठीक करो, इसको ओँए जी बागल है दिवाग खराब करती है इसने मेरे इसको अमेरिका भेचो वही ठीक है जी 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 ऐसे अशी लग्ची आश तक दीदेश मैंने बागल करती है इसने मुच्छा आज से लड़की बाड में जाए अरे आज से लड़की बाड में जाए मेरा से कोई लेना देना नहीं ओ गौड आप फेड़ा नंधनी बेटे, इस तरह अकेले गाड़ी ले जाना खत्रे से खाली नहीं था तुम ड्राइवर को क्यों नहीं साथ मिले गई? अंकर, आप लोग समझते क्यों नहीं? मैं कुछ देर सिर्फ अखेले रहना चाहती थी इस देट टिफिकल तो अंडस्टाइब? मैं बस खर लोटने ही वाली थी कि शालिनी और आनद उस गवार पुलिस वाले को ले आए दिमाग खराब कर दिया उसने पर बेटी, तुम्हों में बता कर भी तो जा सकती थी हाँ आम सॉरी आंटी, लिखिन हर एक की अपनी प्रिवसी होती है और फिलाल मैं चाहती हूं कि कुछ दिनों के लिए आप मुझे अखेला छोड़ते अखेले रहना है, तो कमरे में रहो ना जंगलों में घूंकर हम सब को परिशान करने की क्या दरुवत अट अंकल वहाँ पर तीन आदमें ऐसे खड़े थे जो बिलकुल गुंडे जैसे लग रहे थे वो तो हम लोग बाद पर पहुंजे आप आनंद मैं जंगलों में घूंगों यक पहार पर जोड़ों तुम्हें मेरी चिंता करने की कोई जरुवत नहीं वाट ये भग्वान गूंटी इस लड़की को क्या हो गया है कुछ नहीं उंकल बदिमाग और बद्तमीज लड़की है समर सहाब ने इसको बिगाड दिया है दो जहापर लगने चाहिए रहा दिमाग ठीक हो जाएगा नहीं नहीं आनंद बेटा ऐसा नहीं कहते जरूर उसे कोई चीज परेशान कर रही है तुमने देखा नहीं आजकल किस तरह खामोश रहने लगी है वो जरूर उसके दिमाग में कुछ ख्यालाद चल रहे है कारगार पढ़ती रहती है सुवाशाम हर पतानी किन ख्यालों में डूबी रहती है कालनी अगर कारगार पढ़ने का ये नतीजा है इससे से तो बोलफ खेले कम से कम नजरों के सामने तो रहेगी अचरूर फेल तो आटानी पार्व कालाटों मुझे रखेल थे क्या बात करें प्रभुजी बनाइक गैन लगने से अज तक मरा है कुई परफ अज्रा को बूरप अब लगा साफ रखेला रबुजी आपको कुछ नहीं होगा, आप जाएए अराम कीजी, आज रात यहीं सोजाएए घर जाने की जरूरत नहीं है, हाँ, नहीं मैं साफ, महीं हार रहने सकता हुआ मुझे घर जाना प्रगा मैं साफ, ठीक है तो जाते समय मुझे दवाई लेते जाना और जहां चोट ल काल में खुई रहती है कुछ लगरा कहीं गिर नगाओऊ यहाँ जो हो रहा है पर लाने के फाल जी भांजी है कि सब सब्सक्राइब है आपके पास माचिस है माचिस है आप लो कौन माचिस तो होगा लेकिन मैं तर्मींद धर्द है यह पहां लीजारा है कर दो अ को जा जो नहीं तो चोड़ा तो कि अप्रड़ दो थाप मुझे जुद्धु तो कहा लगा है क्यो अच्छ वह नप लूग जा चाहते हैं या अर तो नहीं सवाल मैं करूंगा और मेरे सवाल का सीधा सीधा जवाब देना वरना तेरी भोटीए भोटीए काट के कीमा बादोंगा, संधे? तो आप मुझे भाप कर दो साफ, आप से गल्ती हो गैं साफ मैंने भीम के बाग से सिर्फ दो थिन फौल चोड़ के लाए था और वो मैंने खाया साफ कितने कमरे हैं उस घर में उस घर में? हम तेरे गर के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, उस घर के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें नंदनी रहती है, इतने कमरे हैं उस गर में, और कोई चोकिदार है, चोकिदार तु नहीं सर उसका चार कमरा है, उसमें एक में बात रूम है, एक किजन रूम है, और उपर का जो कम और एक डेनिंग रूम है और ये सब पर अपलोग पुछ रहे हो मुझसे अपने जोड़ दूना तेले संग अब आता में मतमारो मेरा पहले से चोट लगा मुझसे अपने कोई अधियार है अधियार नहीं साब अधियार कोई अधियार नहीं है मुझसे चोड़ दो साब मुझसे मतमारो साब की एंदर निकाद Harley में साफ साफ बता है वाव एकijah जाती है किया करती है इंधिक बता सब्सक्राइड कि उपजाती है मुझे होजय पता रहिए गुझा जाती है बुझे कोई पतार साहब मैं अफ़ला काम चाहते मुझे और मुंझे मुझे यह वाफ कर दिया कि तर्परमालने की ज़रूरती है, मुझे क्या मालम था, एक हूसे में टू हो जाएगा, तो अब उठाओ उसको, हमें इसे सारी जानकारी हासिल करनी है, और हमें नंदनी को काइप करना है, उसके घर से वोगी चल्दी, अल्विदाना ने को ठीजिए, आलसी आत्मी है, कहीं जाकर सो रहा हूँ, जब देखो, छुट्टी मारता रहता है, गुठ्टी मारता रहता है, निकाल दूगी इसे, काम चोड़ कहीं का, गुमची, तुम तो खाम्खा नराज हो रहे हो, भई प्रभु जी की तब्यद ठीक नहीं है, घर पर बीमार पड़ा होगा बिचारा, क्या होगा, कुछ नहीं शालनी बेटे, ये जो कुछ भी हो राए ना, प्रभु जी की महरबानी से हो राए, है प्रभुजी क्या नहीं आये सारे घर का काम हम दोनों को करना पड़ रहा है आप मटर चील कम रहे हो खा ज्यादा रहे है चाचा जी आप हटी है मैं कर देती हूँ नंदिनी क्या कर रही है आप चिंता मत कीजिए अब मैं इसका टेस समझ गई हूँ यह मैं क्या देख रहा हूँ बाहर कोई भी निये सब लोग यहाँ खाना बनाने में लगे हुए अब प्रताप जी वही तो आज बिना बताए प्रभुजी ने फिर चुट्टी ले लिए बहुत ही आलसी हो गए है मैं तो कहते हूं तुम हमारे लिए ना गाहों से कोई दूसरा नौकर ढूंदो अंटी मुझे तो लगता है उनकी तबियत खराब हो गई होगी नंदिनी ने गॉल्फ की बॉल मार दी थी ना मुझे तो डर है कहीं उनका दिमाग पर्मानेंटली डैमेज नहीं हो गया हुआ अनंद डॉंट टॉक नॉंसेंस गॉल्फ बॉल के लगने से किछी का फ्रक्ट्र नहीं होता पते ही तुमारी बुरी आदत कब जाईगी जब देखो मुझे दोशी ठहराते रहते हो अंटी अंटी किया बात है कि पाठी या कि टेराय किया इत्ना सारा खाना और लेक में नहीं नन्दी कोई पाते नहीं हो रही वो क्या है ना आज प्रभू जीनिया नजिशेसलने इसलिए सारे घर का काम हम सब कोई करना पड़ रह है अरे तुम चिंता मत करो बस अब थोड़ी देर में सब कुछ तैयार हो जाएगा आंटी मैं भी मदद करूगी लंगनी ठीक किचिन का काम तुम्हारे बसकी बात नहीं है एक काम करो तुम जंगलों में जाओ सेर करो गॉल्फ खेलो वो वेन लेकर ड्राइब में जाओ अनंद तुम थोड़ी देर के लिए चुपने ही रह सकते हैं लगता है तुमने अभी तक सीखा ही नहीं कि इंसान को जब तक बोला नहीं जाए तब तक उसे अपना मून नहीं खोलना चाहिए तुम जाओ नमा गाओं में जाकर समात सेवा करो और वो क्या उपले के अपले बनाओ जाओ नंदनी गॉल्फ की बॉल से लोगों का सर तोड़ना जंगलों को गुमकर हम सब को परिशान करने से ये काम लाग गुना अच्छा है अडुस्टैंट ओके बस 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 अब तुम् मैं शुरू होगी ना तो खाना नहीं बनेगा अँटी आप चिंता मत कीजिए मैं आगी हो ना अँटी आप इंसे जरा ये पूछ लिजे इन्होंने जिंदीगी में कभी किचन में काम किया है अनल विली प्लीज गो आउड दे किचन तो मुझे अंडरेस्थीमेट कर रहे हो और हाँ मुझे हर काम करना आता है रहने दोना बेटी बैसे तो है अंकल आप लोग्यां से बाहर जाए ये मर्दों का काम नहीं है ये प्यटिया ठीक कर रहे है चलो आनल वैसे आंटी क्या बंद रहा है को ही रोटी दाल सबजी आलू मतर चावल राइता आंटी मैं देखू इसमें हल्दी कम है और आपने इसमें जीरा नहीं दाना मैं लेकर आप प्रणा प्रणार है प्रणार है आउन्टी, आउन्टी, वो शाली ने, मैं से, आउन्टी पेटे, ये सब कैसे है? छोटा सा एक्सिडेंट वा है उसे में हल्दी निकाल रही थे और और वो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं कुछ दिर पहले मुझसे भी मटर वाली थाली नीचे कर गई थी हम लोग समयट देंगे तुम जाओ जाकर आराम करो आउन्टी मुबारक बेटा, जाओ पता लगाओ प्रभुजी कहां है उनके बगएर यहां काम नहीं चली रहा उनको ढूंकर अपने साथ लेकर आँ, अब भी जाओ ओके मुंती, तुम इस बात का ख्याल रखना के यह लड़की दुबारा किचन में नहीं जाए बंद कर इसे, सारा दिन टीवी देखते रहती है मम्मी, पहले तो कभी नारासी होती थी, फिर अब क्या हुआ, तू ज्यादा बात मत कर समझे ला लेख रहा हूं सरुचा, तुम कल से छोड़ी छोड़ी बातों पर चिड़ रही हो गुस्सा कर रही हो, क्या बात है? आखी रसा क्या हो गया? पूश तो ऐसे रहो, जिसे हर प्राव्रम का तुम हल निकाल सकते हो तुम तू सर्फ एक मास्टर हो और जिन्दगी बर सर्फ मास्टर गिरी करते रहे ना उन चोटे बच्चों का ही प्राव्रम साल करते रहे ना, तुम से बाकि कुछ नहीं होने वाला है कौन है? जी मैं डिस्टर्ब तो नहीं कर रहा हूँ तर नहीं नहीं समर साब, आईए ना, आईए बैठीए नहीं नहीं बस मैं मैं सिर्फ इतना कहने आया हूँ कि प्रेनर्जी मुझे आपकी मदद चाहिए जी, हुकुम कीजिए हम आपके किसी भी तरह से काम आ सकें ये हमारे लिए सौभा की होगा देखिए कल लाल कूठी का सौदा होने जा रहा है और सुखिंदर लाल जी सब रिजिट्रार साब को लेके ठीक बारा बज़े यहां आ रहे हैं पेपर साइन करने के लिए उस वक्त विटनेसेस के तौर पे आपका और सुरोजा जी का हॉल में आना बहुत जरूरी है जी हां बिलकुल आप जब कहेंगे हम हाजिर हो जाएंगे जी नहीं हम मेंसे कोई नहीं आएगा समर साहब मैं सरोजा की बस सलूकी की मौफी चाहता हूँ लेकिन आप तो उसके सौहाँ से अच्छी तरह से वाकिपने जी मैं मैं समझ सकता हूँ लेकिन अगर हो सके तो उन्हें कल नीचे हाल में लाने के पूरी कोशिश के लिए बहुत जरूरी है क्या है कि कल का दिन बहुत महत्पूर्ण दिन है बरेंदर जी और मेरे लिए बहुत मुश्किल भी कल से लाल कुठी किसी और की हो जाएगी और अगर उस पल आप दोनों मेरे साथ रहे तो वो मुश्किल पल मेरे लिए किसी हद तक आसान हो जाएगा मैं आपकी मनस्तित ही समझ सकता हूं समरसा है इतना आसान नहीं होता है अपने इतिहास को अपने से अलग कर बाना पैसा देने वालों के लिए इसकी कोई क्रीमत नहीं लेकिन आपके लिए जिशु तक में यह श्रुक्त आपके आपके लिए तुम्हें मैं आपके लिए अब पर्वुक उठागा लेकिया आगे अब पर्वुका क्या करें हैं अचाय डालेगे या हमने सोचा कि पभू को महां से हटाकर उदम को नौकर बनाग भेज़ देंगे ताटी वो नंदिनी पे निगरानी करते के मौका मिलते ही हम उसे उठा लेंगे तुम्हें सोचने के लिए किसने कहा था एक बात सुन लो 24 गंटे का बखत है हमारे पास उस 24 गंटे मगर कुछ कर लिया तो कर लिया नहीं तो लाल कोठी निकल जाएगी हमारे हांस से तो सुखेंदर लाल आ रहा है रेजिस्टार को लेके कोठी में दस्तकत करवाने एक बात दस्तकत हो गए सारा मामला फिनिस समझे ग रही तो क्या हमार पास कल तक के लिए वक्त है कल लाल कोठी दिख जाएगी है भाया आप कुछ कीजिए लूगे पठ्थे अब तुम्हें करने के लिए कुछ भेजा ता वहां पे तुम तो करने ही पा रहे हो अच्छा सुनो पर्शान मत हो हम कोशिश करें यहां सवदा रुक्वाने की और तुम लोग जो हो जो काम के लिए भेजा है ना उसे जल्दी जल्दी फिनिस करने कोशिश करो चीक है तुल्लू के पठ्थे हैं पता नहीं का का करते रहते हैं सुनो अब तुम आज पहुशने के तयारी करें क्योंकि मेरत ने इस वक्त मामला बहुत धरम है याद रहें सिद्धी की भाई वो सब रजिस्टरार किसी पिहालत में कलाल कोठी ना पहुच पहे अब इस काम को अंजाम कैसे देंगे हम नहीं जाने हम तो सिर्फ इतना जानते हैं कि अगर गोलियां चलानी पड़ें तो चला दी ठीका बू मां की रकम मिलेगी आपको हलो हलो क्या बत्तमीजी है इसके कोई जरुरत में एक सेथ्टी का क्यों क्या सौदा कैंसल हो गया नहीं तो जाएगा क्या पक्वास कर रही हैं आप सब रजिस्टरार ने कलका टाइम दे दिया है अरे सुकेंदर लाल के साथ ठीक बारा बजे वो लाल पूठी आने वाला है आरे दो अच्छा तो जरा हम भी तो सुने ये ऐसा कौन सा आप चमतकार एक ही रात में कर लेंगी सुनने सुनाने का वक्त गया आप से अच्छी अब हम कुछ कहेंगे नहीं बलकि करके दिखाएंगे समर सहब लाल कोठी का सौधा आप के बिना और किसी के साथ कर ही नहीं सकते ये हमारा आप से बादा रहा इस कारक्रम के प्रायुजक रिन अडवांस पाउडर रिन दे कपड़ों में चाहिए